हेलो स्टूडेंट्स, बेटा कल की जो अपनी वीडियो थी उसमें हम लोगों ने गाउस के नियम के बारे में पढ़ा, उसके अनुप्रयोग पढ़े। आज की वीडियो में हम गाउस से अनुप्रयोग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो जैसे मैं क्वेश्चन लेता हूं, जो आपका क्वेश्चन है वो है सिमेट्री पर आधारित प्रश्न, गाउस सिमेट्री पर आधारित प्रश्न, ठीक है, सिमेट्री पर आधारित प्रश्न, सममिति पर आधारित प्रश्न, ठीक है। तो जैसे मैं एक क्वेश्चन लेता हूं कि एक अर्धगोला है, ठीक है, एक अर्धगोला है और इस अर्धगोले के इस पृष्ठ पर एक प्लस क्यू आवेश स्थित है, मतलब इस तरीके से, है ना, एक अर्धगोला है, इसके इस वाले पॉइंट पर क्या है, एक प्लस क्यू आवेश स्थित है। तो आपसे कहा गया है कि इस अर्धगोले से, क्वेश्चन क्या है, चित्र में दर्शाए दर्शाए गए अर्धगोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। चित्र में दर्शाए गए अर्धगोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब बेटा देखो विद्युत फ्लक्स का मान कैसे ज्ञात करें। अब विद्युत फ्लक्स ज्ञात करने के हमारे पास ना दो फॉर्मूले हैं, ठीक है। एक फॉर्मूला तो ये है phi E equal integral of vector E dot vector D S, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करते हैं विद्युत फ्लक्स निकालने के लिए। और दूसरा फॉर्मूला हमारे पास phi E equal to Q upon epsilon naught, ये वाला फॉर्मूला तो हर प्रकार के पृष्ठ के लिए मान्य है, जबकि जो ये वाला फॉर्मूला है इसे हम बोलते हैं गाउस का नियम। ये हर प्रकार के फॉर्मूले के लिए मान्य, हर प्रकार के पृष्ठ के लिए मान्य नहीं है। ये वाला फॉर्मूला तब ही मान्य होगा जब आपका पृष्ठ क्या है बेटा, बंद है। ठीक है, यदि आपका पृष्ठ बंद है तो ही आप इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई कर पाएंगे। यदि आपका पृष्ठ बंद नहीं है, बंद नहीं है तो आप इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो उस स्थिति में जब आपका पृष्ठ बंद नहीं है तो आप इस वाले फॉर्मूले को अप्लाई नहीं कर पा रहे, तो आप किस तरीके से, ठीक है ना, आप किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे? क्योंकि इस वाले फॉर्मूले को हम तब अप्लाई करेंगे जब हमें ई का मान दिया हो। अब ई का मान तो यहाँ पे ई तो दिया ही नहीं है, यहाँ पे तो आवेश दिया है, और जब आवेश दिया हुआ होता है तो हमें बेटा प्राथमिकता किसको देनी पड़ती है, गाउस के नियम को। अब बट गाउस का नियम, आवेश दिया तो गाउस का नियम लगता है, बट गाउस का नियम तो तब लगता है ना जब पृष्ठबद्ध है। तो आप देखो ध्यान से, ये पृष्ठबद्ध है, ये तो नहीं है, ये तो खुला हुआ है, आधा कटोरा खुला हुआ, आधा बंद है। तो कैसे करेंगे? तो बेटा ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए ये सिमेट्री पर आधारित प्रश्न है। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो हमें शेप दी हुई है, जो हमें आकृति दी हुई है, उस आकृति को बार, जो दी गई आकृति है, ध्यान रखना, दी गई आकृति को हम बार बार रिपीट करते हैं। दी गई आकृति को हम क्या करते हैं, बार बार रिपीट करते हैं, और तब तक रिपीट करते हैं जब तक पृष्ठ आपका बंद नहीं हो जाए, पूरी तरह से बंद नहीं हो जाए, और उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो अब देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो आपको ये दिया हुआ है, तो अब आप क्या करेंगे, ये आपका खुला पृष्ठ है, तो आपको अगर इस आवेश दिया तो गाउस का नियम लगेगा, और गाउस का नियम लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसे बद्ध बनाना पड़ेगा। और बद्ध बनाने के लिए मैंने आपको क्या तरीका बताया कि जो आपको आकृति दी हुई है उस शेप को, उस आकृति को क्या करो आप, बार बार रिपीट करते हुए जाओ, और तब तक रिपीट करते हुए जाओ जब तक वो क्या नहीं हो जाए, बद्ध नहीं हो जाए। तो अब देखो आपको क्या गिवन है, आपको ये अर्ध कटोरा गिवन है, ठीक है, इस कटोरे से निर्गत, और यहाँ पे क्या रखा हुआ, प्लस क्यू आवेश रखा हुआ है, ठीक है। इस कटोरे से आपको क्या निकालना है, विद्युत फ्लक्स निकालना है। तो आपने क्या किया, ठीक है, जैसा कटोरा आपको दिया सेम ऐसा ही एक कटोरा और बना लिया, बोलो बनाया नहीं बनाया। अब ऐसा बनाने से क्या हो गया, आपका ये पूरा बद्ध हो गया, अर्धगोला बनाया ना, जैसा अर्धगोला ये दिया ऐसे अर्धगोला एक और बना लिया, तो अब आपका क्या हो गया, बद्ध हो गया। अब इस पूरे अर्धगोले से, पूरे तो संपूर्ण गोले से, ये पूरा गोला हो गया ना, संपूर्ण गोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स, निर्गत विद्युत फ्लक्स, ठीक बेटा, संपूर्ण गोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स फाई ई कितना आपका, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. संपूर्ण गोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना, phi equal to Q upon epsilon naught, है या नहीं है? तो दिए गए अर्धगोले से, तो दिए गए अर्धगोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स, तो दिए गए अर्धगोले से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, फाई ई डैश कितना होगा बेटा, दिए गए दो, तो दिए गए ऐसे अर्धगोले कितने जो आपको दिए दो, तो दो से कितना आ रहा है क्यू फाई ई, तो दिए गए अर्धगोले से कितना हो जाएगा आधा, तो फाई डैश कितना होगा फाई ई कुल विद्युत फ्लक्स का आधा, क्योंकि ऐसी दो आकृति है ऐसी, तो कितना आ गया फाई कितना आपका क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो दिए गए अर्धगोले से कितना हो जाएगा इसका आधा कितना होगा Q upon two epsilon naught, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन अगर आपका आता है तो इस तरीके से बेटा सॉल्व होगा। यहां तक की चीज आप नोट कीजिए अच्छे तरीके से अपना, ठीक है, इस क्वेश्चन को नोट करें। इसके बाद हम अगला नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, नोट करें इसे। हाँ जी, आगे देखते हैं बेटा हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ बेटा देखो आगे अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है कि आपको एक स्क्वायर प्लेट दी हुई है, एक वर्गाकार प्लेट, ठीक है, एक वर्गाकार प्लेट है जिसकी साइड है ए, और इस वर्गाकार प्लेट के सेंटर से ए बाई टू दूरी पर कोई प्लस क्यू आवेश है। इस वर्गाकार प्लेट के सेंटर से ए बाई टू दूरी पर कोई प्लस क्यू आवेश है, ठीक है। तो इस प्लस, तो आपसे कहा गया है कि इस वर्गाकार प्लेट से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक, क्वेश्चन लिख देता हूं। चित्र में दर्शाई गई वर्गाकार प्लेट, वर्गाकार प्लेट से निर्गत विद्युत फ्लक्स, निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, चित्र में दर्शाए गए वर्गाकार प्लेट से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान क्या करो बेटा, ज्ञात करो। ठीक है, ये आपको दिया हुआ है। तो अब ये हम कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे ज्ञात करेंगे हम? ठीक है, तो आप इसको कैसे ज्ञात करेंगे? ठीक है, ये वर्गाकार प्लेट, ये प्लस की थोड़ा सा नीचे दिखाई देता हूं, यहां पर है ना। तो अब कैसे ज्ञात करेंगे? अब आपको पता है कि भाई अगर हमें विद्युत क्षेत्र दिया होता तो ईडीएस वाला फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। अगर आवेश दिया हुआ है तो विद्युत फ्लक्स निकालने के लिए क्यू अपॉन एप्सिलॉन not वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। ऐसा ही करेंगे हम लोग, बट यहां पर कैसे करें? ठीक है, अब यहां पर तो आवेश दिया तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन not ही होगा, और तो कोई तरीका है नहीं, गाउस का नियम ही अप्लाई करना पड़ेगा हमें। बट गाउस का नियम कब अप्लाई होता है? जब पृष्ठबद्ध हो। बट यहां पर तो पृष्ठबद्ध ही नहीं है, यहां पर तो ये पृष्ठ बद्ध ही नहीं है। ये पृष्ठ कैसा बेटा? खुला पृष्ठ है। और खुले पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स कैसे निकालें? तो खुले पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स कैसे निकाले, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा आपको? आपको मैंने बताया कि ये तो सिमेट्री पर आधारित प्रश्न है एक तरीके से। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो दी गई आकृति है, ठीक है, उस दी गई आकृति को बार बार रिपीट करना पड़ेगा। और उस दी गई आकृति को बार बार तब तक आपको रिपीट करना पड़ेगा जब तक क्या नहीं हो जाए, जब तक आपकी बंद आकृति न बन जाए। तो मैं क्या करूंगा, इस वर्गाकार प्लेट को बार बार रिपीट करता हुआ जाऊंगा और तब तक रिपीट करता हुआ जाऊंगा जब तक ये पूरी तरह से घन नहीं बन जाए। तो इसके लिए मैंने क्या किया, एक प्लेट ये लगा दी, ठीक है, इस, चलो इसको मैं इधर दिखा देता हूं। तो इसके लिए मैंने क्या किया, जैसे आपको ये वर्गाकार प्लेट तो आपकी, ठीक है, ठीक ठीक है, ये आपकी दी गई वो वर्गाकार प्लेट है जिससे मैंने निर्गत विद्युत फ्लक्स निकालना है। तो इसके लिए आपने क्या किया, इस तरह की एक शेप, ये एक दो तीन, आगे वाली चार और पीछे वाली पांच, ऐसी पांच और एक्स्ट्रा आपने वर्गाकार प्लेट लगा दी और इस तरीके से बार बार रिपीट करने पर आपकी घन बन गया। और जो अब आपका आवेश है वो इसके सेंटर से यहाँ पर प्लस क्यू आवेश है जो कितनी दूरी पर है, ए बाई टू, इसके सेंटर पर है। तो अब आपसे कहा गया इससे निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो कैसे ज्ञात करेंगे बेटा हम, सोचो कैसे ज्ञात करेंगे। तो आपको पता है कि, कि अब कुल कितनी ऐसी प्लेट हो गई यहाँ पे, छह। तो आप क्या लिखोगे, छह वर्गाकार प्लेट या छह वर्गाकार प्लेट, छह वर्गाकार प्लेट या घन से, ठीक है, निर्गत विद्युत फ्लक्स, निर्गत विद्युत फ्लक्स फाई ई कितना आपका, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, ठीक है। छह वर्गाकार प्लेट या घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना, phi equal to Q upon epsilon naught. और हमें किससे निकालना है, इस वाले से। तो, तो दी गई जो आपको ये वर्गाकार प्लेट दी गई, तो दी गई वर्गाकार प्लेट से निर्गत विद्युत फ्लक्स तो कितना होगा बेटा, दी गई वर्गाकार प्लेट से कितना होगा, छठवां हिस्सा, क्योंकि छह वर्गाकार प्लेट से कितना, फाई ई, तो दी गई वर्गाकार प्लेट से कितना होगा, फाई ई डैश, कितना होगा, phi E divide by six, तो फाई डैश ई कितना आ गया, Q divide by six epsilon naught. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ तक का जितना भी मैंने पढ़ाया है ये सब आ-, आप अच्छे तरीके से नोट कीजिए। और इसके बाद हम कुछ और क्वेश्चन करते हैं। तो आपके स्कूलिंग लेवल पर तो यही क्वेश्चन आते हैं। देखो वैसे तो इसमें फाउंडेशन में तो बहुत है, फाउंडेशन बात करें तो ये बहुत काफ़ी कुछ है इसमें, तो स्कूलिंग लेवल पर इतना ही है। तो यहाँ तक कि आप सभी चीज़ें एक बार नोट कीजिए। अब हम आगे और क्वेश्चन करेंगे इसमें। हाँ बेटा, अब कुछ और कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इसी पर हम बेस्ड। चलो अब हम थोड़ी चर्चा घन के लिए करते हैं बेटा, है ना। इस तरह का आपकी जो बुक है स्कूल वाली, उस बुक के, बुक के जो पीछे अनसॉल्व क्वेश्चन है ना, तो वहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, वहाँ से आपसे पूछा जाएगा कि ठीक है, तो अब वो हम क्वेश्चन देखते हैं, ठीक। बुक का ये पीछे वाला क्वेश्चन है, इसमें घन के बारे में डिस्कस है पूरा, ठीक है। ये क्वेश्चन बुक के ही क्वेश्चन है, मैं इसको डिस्कस कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। आप स्टेटमेंट क्वेश्चन की बुक के पीछे वाले जो प्रश्न है उनमें से देख सकते हो, आपके आंक के जो प्रश्न है। क्वेश्चन है, एक घन है, ठीक है, ये आपका एक घन है। अब इस घन की अलग-अलग स्थिति, घन के अंदर अलग-अलग स्थितियों पर आवेश रखा हुआ है, तो आपसे कहा गया है कि कुल निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान क्या होगा, ठीक। तो पहला केस हम लेते हैं, इसमें केस फर्स्ट, केस फर्स्ट, जब आवेश घन के केंद्र पर स्थित हैं, ठीक है, जब आवेश घन के केंद्र पर स्थित हैं तो उस स्थिति में घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स ने आपको निकालना है। तो जब आवेश घन के केंद्र पर स्थित हैं तो बेटा फाई ई क्या होगा, ठीक है, जब आवेश घन के केंद्र पर स्थित हैं तो घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या होगा। देखो जैसे आपका घन, ठीक है, तो फाई ये केंद्र पर है क्यू, तो फाई ई किसके लिए, घन के लिए, ठीक है, तो फाई ई क्या होगा, घन। तो अब आपको पता गाउस का नियम क्या कहता है कि बंद पृष्ठ से निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स कितना होगा, कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन गुना। तो बंद पृष्ठ है पूरा घन, तो इसके केंद्र पर है, तो कुल आवेश कितना हो गया, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. ठीक है, इसी में ही, इसी में ही ये तो आपके इस केस में सब केस है, सब केस, केस के अंदर सब केस, सब केस क्या है कि घन के प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या होगा, घन के, देखो घन के प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स पूछा हमें। इस चीज का ध्यान रखना कि ये जो मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ ये केवल तभी वैलिड होगा जब आवेश घन के केंद्र पर है। अगर कुछ अलग जगह पर होगा तो फलक, तो निर्गत विद्युत फ्लक्स कुछ अलग हो जाता है ना। चलो अलग नहीं, ऐसा मान लो घन के अंदर तो कहीं भी हो अप्लाई होगा। घन के, घन के प्रत्येक, इस वाले केस में घन के प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स, निर्गत विद्युत फ्लक्स। ठीक बेटा, तो क्या होगा, तो आप देख रहे हो कि इस घन के अंदर कितने फलक हैं, छह पृष्ठ होते हैं, एक दो, पीछे वाला तीन, आगे वाला चार, नीचे वाला पांच, ऊपर वाला छह। तो हम बोलेंगे कि तो घन के, के अंदर कितने फलक है, छह फलक है, तो छह फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो घन के एक फलक से कितना हो जाएगा, फाई ई, किससे, फलक से। ठीक है, तो क्या होगा, फाई ई घन, पूरे घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स डिवाइड बाई सिक्स, क्योंकि छह फलकों से मिलकर आपका घन बना हुआ है, तो छह फलकों से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना आपका ये, तो एक फलक से कितना हो जाएगा वन बाई सिक्स, तो कितना आ गया बेटा, तो फाई ई कितना आ गया, Q upon six epsilon naught. ठीक है, Q upon six epsilon naught. तो ये क्या है, घन के एक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स। क्लियर, तो ये आ गया आपका घन के प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स केस फर्स्ट में। सेकंड केस में हम आवेश की लोकेशन चेंज कर देते हैं। तो यदि आवेश घन के किसी एक फलक पर स्थित है, ठीक है, केस सेकंड, यहां तक चीज तो आप नोट कर लेना बेटा, ये सारी चीजें शायद नोट्स में नहीं है, आपने लिख लेना, क्वेश्चन है बुक का, उसका मैं सॉल्यूशन करा रहा हूं इससे रिलेटेड गाउस के नियम से। केस सेकंड, यदि जब आवेश घन के फलक पर स्थित है, केस सेकंड क्या है, जब आवेश घन के फलक पर स्थित हैं, ठीक है, जब आवेश घन के फलक पर स्थित है तो उस केस में क्या होगा ये आपको बताना है। तो बेटा एक चीज देखो, इस स्थिति में मैंने आवेश कहां पर रख दिया, घन के फलक पर, इस जगह, ठीक है। तो अब कैसे निकालेंगे, क्योंकि आवेश तो घन के फलक पर है, बंद पृष्ठ पे तो है नहीं। तो अब निर्गत विद्युत फ्लक्स कैसे निकालेंगे, सोचो आप। तो मैंने आपको एक तरीका बताया था, मैंने क्या कि जब आपका पृष्ठ बद्ध नहीं हो, जब आपका पृष्ठ बद्ध नहीं हो और आवेश दिया हो तो विद्युत फ्लक्स निकालने के लिए गाउस का नियम है और कोई आपके पास तरीका नहीं है। तो आप क्या करोगे, तो जो आकृति दी हुई है उस आकृति को बार बार रिपीट करो, और कब तक रिपीट करो, जब तक वो बद्ध नहीं हो जाए। तो कौन सी आकृति हुई आपको, घन। तो आप क्या करेंगे, ऐसी ही घन टाइप की आकृति एक और बनाएंगे, ठीक है, इस तरह की घन टाइप की जो आकृति है वो आप एक और ड्रा करेंगे, ठीक है। एक साइड ये हो गई आपकी पूरी तरह से, थोड़ा सा सही से बना लेते हैं और टेढ़ा कर लेते हैं इसको। ठीक है, ये बन गई, क्लियर। तो अब आप देख रहे हो जब घन के फलक पर, तो अब ये चारों ओर से बंद होगी नहीं होगी, आपने जो आकृति दी है उसी आकृति को रिपीट किया। सममित तरीका आ गया ना इसमें कि आप सममित तरीका अपनाओगे और जो आकृति दी हुई है उसी आकृति को क्या करोगे आप, बार बार रिपीट करोगे। तो आपने जो दी गई आकृति आप घन है इसी को बार बार रिपीट किया, तो कितने घन आ गए आपके, दो घन। तो हम यहाँ बोलेंगे जब आवेश घन के फलक पर स्थित है तो इस केस में दिए गए, दिए गए घन से, ठीक है, आपको तो ये घन दिया हुआ ना, ये वाला जो डार्क में ये वाला है, तो दिए गए घन से, दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स। तो बेटा दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, फाई ई, क्या होगा, आधा होगा ना, कितना होगा, दो, दो घन से तो कितना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, तो कितना होगा, आधा, वन बाई टू किसका, Q upon epsilon naught का, क्योंकि दो घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना आपका? क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो दिए गए घन से कितना हो जाएगा आपका? आधा हो जाएगा one by two Q upon epsilon naught, तो कितना आ गया आपका? Q upon two epsilon naught आ गया। क्या दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना आ गया आपका? Q upon two epsilon naught. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। जब आवेश घन के फलक पर स्थित है तो घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना है इससे? ये वाला, ठीक, Q upon two epsilon naught. अब इसमें ही सब केस और पूछ लेते हैं। सब केस जिस फलक पर आवेश स्थित है उससे निर्गत, सब केस में क्या मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, यहाँ पर स्टेटमेंट लिखता हूँ, ठीक है, सब केस में लिख देता हूँ, जिस फलक पर आवेश स्थित है, जिस फलक पर आवेश स्थित है उस फलक से, उस फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स, उस फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स। तो बेटा उस फ्लक्स से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा? देखो कितना होगा, जीरो होगा ना, क्योंकि एक्चुअल में आवेश जिस पे, जिससे निर्गत, जिस, जिस पे रख, जिसके ऊपर रखा हुआ है उससे कैसे विद्युत बल रेखा निकलेंगे, उससे तो है ही नहीं, है ही नहीं, तो उसके लिए तो हम बोलेंगे ही नहीं, क्योंकि आवेश उस फलक पर है तो उससे निर्गत विद्युत फ्लक्स के बारे में चर्चा करेंगे नहीं, तो उस फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना लेंगे हम, फाई ई इक्वल जीरो, क्योंकि आवेश जिस फलक पर स्थित है उस वो कंसिडर नहीं करते बेटा हम लोग, ठीक है। तो इससे निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना हो गया, जीरो। तो इसका मतलब तो शेष फ-, पांच फलकों में से भाई जिस पे आवेश उस पर तो जीरो, तो, तो शेष जो शेष पांच फलक रह गए, शेष पांच फलकों में से प्रत्येक, शेष पांच फलकों में से प्रत्येक फलक, शेष पांच फलकों में से प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स, से निर्गत विद्युत फ्लक्स फाई ई कितना होगा, शेष पांच फलकों में से प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स फाई डैश ई कितना होगा बेटा, phi E divide by five, क्योंकि पूरे घन से कितना है इतना, अब जिस पे आवेश रखा हुआ उससे तो निकल नहीं रहा, तो इसका मतलब ये कितने से निकलेगा, पांच से, तो कितना आ गया फाइव डिवाइड बाई फाइव कितना आ गया, Q upon ten epsilon naught.
ये आ गया आपका। क्लियर? चलो जी, यहाँ तक कि सभी चीजें आप नोट करें। इसके बाद हम आगे केस करते हैं इसी में ही। अब हमने देखो पहले केस में आवेश को हमने घन के अंदर रखा, दूसरे केस में हमने आवेश को फलक पे रखा। अगर हम बात करें तीसरे केस की, तो तीसरे केस में हम एक केस और लेंगे, तीसरा ही आवेश को हम कहाँ पे लग रहे हैं? कोने पे। कहाँ पे रखते हैं बेटा हम? कोने पे रखते हैं। चलो ठीक है, तीसरे फेस में आवेश को हम रखते हैं घन के कोने पर। जब आवेश घन के कोने पर स्थित है। केस थर्ड, थर्ड केस बेटा, जब आवेश घन के कोने पर स्थित है, ठीक है, जब आवेश घन के कोने पर स्थित है तो वाला केस हम करते हैं। ठीक, तो देखो इस वाले केस में बात करते हैं हम लोग, ये आपका रिक्वायर्ड घन है और आवेश इस वाले कोने पर है। थोड़ा सा मैं बड़ा करके दिखाता हूँ ना, जैसे आपको केमिस्ट्री वाले सर ने फोटो वो, वो कराए होंगे सॉलिड स्टेट में, ठीक है। ये आवेश घन के कोने पर, ये जूम करके दिखाया इस आवेश, मतलब पॉइंट साइज है बट जूम करके दिखाया। तो अब क्या होगा, तो अब कैसे करेंगे बेटा, अब दिए गए घन से हमें निकालना है। तो एक चीज देखो, अब आपको पता कि इस कॉर्नर वाले घन को बंद करने के लिए आपको मैंने क्या बताया कि सममिति वाला तरीका अपनाएगा, सममिति वाला तरीका अपनेगा कि सम्मिलित वाला तरीका क्या होगा कि जो आकृति आपको दी है, आपको तो ये आकृति ये, ये घन दिया हुआ है, जो आकृति आपको दी हुई है उस आकृति को आप क्या करोगे, बार बार रिपीट करोगे। ठीक है, जो आकृति आपको ये वाली दी हुई है इस आकृति को क्या करेंगे आप, बार बार रिपीट करेंगे और तब तक रिपीट करते हुए जाएँगे जब तक कि पूरा घन, पूरे घन का निर्माण न हो जाए। ठीक है, तो इस आकृति को, इस घन को मैं क्या करूँगा, बार बार रिपीट करता हुआ जाऊँगा, कब तक, जब तक पूरे घन का निर्माण नहीं हो जाए, मतलब बंद नहीं हो जाए, घन का निर्माण मतलब पूरा बंद नहीं हो जाए। तो अब आप इमेजिनेशन करो बेटा कि इसको बंद करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको बंद करने के लिए मुझे जैसे दो तो ये बन गए, जस्ट इसी के फ्रंट में, ठीक है, जस्ट इसी के फ्रंट में इस तरीके से मुझे एक घन और बनाना पड़ेगा। आप देख रहे हो ना, एक ये हो गया। इसी तरीके से जस्ट इसी के फ्रंट में एक घन और, तो आप देख रहे हो चार घन बन गए हैं ना भाई, एक, एक, दो और तीन और ये चार, चार घन बन गए आपके, ठीक है। तो क्या ये इन चार घनों से, चार घनों को मैंने रिपीट किया, चाहे क्या ये पूरी तरह बंद हो गया? तो आप केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि यहाँ पर अभी चार घन बने तो अब ये पूरी तरह बंद नहीं हुआ, ठीक है। तो अगर मुझे, क्योंकि इसका आधा पोर्शन ही बंद हुआ नीचे से, ठीक है, अगर मुझे ये पूरी तरह से बंद करना तो इसके जस्ट ऊपर एक मंजिल और बनानी पड़ेगी इन चार घनों की ही, तो ये क्या होगा, बंद हो जाएगा। तो कुल कितने हो जाएंगे बेटा आपके, जब हम एक मंजिल और बनाएंगे तो इस तरीके से इसके ऊपर, तो कितना हो जाएगा, चार ये और चार ऊपर वाले, कितने हो गए, आठ, ठीक है। आपको इमेजिनेशन हो गया होगा कि कुल कितने हो जाएंगे आपके, आठ हो जाएंगे। तो आप बोलेंगे जब आवेश घन के कॉर्नर पर स्थित है तो यहां पर कितने घन हमें बनाने पड़े, आठ, तो आठ घनों से बंद हुआ, तो दिए गए घन से कितना हिस्सा आएगा, आठवां हिस्सा। तो हम क्या बोलेंगे, जब आवेश घन के कोने पर स्थित है तो दिए गए, दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स, तो दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा बेटा इसका, आठवां हिस्सा, कितना होगा इसका, आठवां हिस्सा होगा। तो फाई ई कितना आएगा, कुल आवेश, कुल आठ घनों से कितना, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, क्योंकि आठ, क्योंकि आपको सममित तरीके से, सिमेट्रिक तरीके से आपको ऐसे आठ घन बनाने पड़े इसको बंद करने के लिए, चार नीचे और चार ऊपर, तो आठ घनों से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो ठीक है, तो एक घन से कितना जाएगा बेटा, तो दिए गए घन से निर्गत विद्युत कितना जाएगा, इसका आठवां हिस्सा, तो वन अपॉन एट कर देंगे आप, one upon eight into Q upon epsilon naught. तो फाई कितना आ गया आपका, Q upon eight epsilon naught, ये फाई ई आ गया आपका। क्लियर? हाँ जी, यहां पर ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट, ये तो यहां पर हो गया। अब इसमें भी हम सब केस करते हैं, इसमें भी क्या करते हैं बेटा, कुछ सब केस करते हैं। इस, ये तो केस हो गया अपना थर्ड, अब इसके अंदर भी हम सब केस लेते हैं।
तो दिए गए घन से तो आपका इतना हो गया। अब देखो, आप एक चीज देखो, इस जो ये कॉर्नर है, इस कॉर्नर से कितने फलक, जैसे आपने देखा ना जिस फलक पर आवेश स्थित है उससे निर्गत कितना था, जीरो। तो ऐसे ही ये देखो, ये कॉर्नर वाला जो पॉइंट है, ये कॉर्नर कितने फलक को जुड़ा हुआ है, देखो ध्यान से कितने फलक जो इस कॉर्नर जुड़े हुए, देखो ध्यान से देखो तो एक ये वाला फलक, एक ये वाला और एक ऊपर वाला, बोलो है नहीं? तो जिन तीन, हाँ बेटा कुछ वीडियो में मिस्टेक हो गई थी, मतलब मिस्टेक क्या कि मैं पढ़ा रहा था, देखा तो वीडियो कट गई थी, चल नहीं रही थी, तो मैंने बाद में देखा वो लिखा हुआ है, तो आप देखो मैंने उसको पहले ही करा दिया था, जो वीडियो में बन नहीं पाया वो सब चीज़ मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दी है, उस टॉपिक को मैं और डिस्कस कर लेता हूँ। तो मैंने आज जिससे वीडियो मैंने देखा कि मैंने यहाँ तक आपको पढ़ा दिया कि जो ये कॉर्नर वाला जो फलक है, ठीक है, ये कॉर्नर वाला जो ये कॉर्नर वाला आवेश है कितने फलक को जुड़ा हुआ है, तीन से, एक दो और तीन जुड़ा हुआ है। तो मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि जिस फलक पर आवेश स्थित होता है, जिस फलक पर आवेश स्थित होता है उस फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या है, जीरो। तो आप देखो ये कॉर्नर वाला तो तीन तीन फलक को जुड़ा हुआ है, ये कॉर्नर वाला तीन तीन फलक को जुड़ा हुआ है, और जिस फलक पर आवेश स्थित है तो इसका मतलब उससे क्या होगा, जीरो। तो इसका मतलब इन तीन फलकों से, जिन फलकों से आपका कोना जुड़ा हुआ है उन फलकों से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, उन फलकों से तो निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो मैंने लिखा हुआ सब केस में जिन तीन फलकों फलकों से, जिन तीन फलकों से कोना जुड़ा हुआ है उन फलकों से निर्गत विद्युत फ्लक्स फाई ई कितना आपका जीरो है। क्लियर। अब देखो बेटा, अब इन एक दो और ये तीन, अब ये रह गए तीन, अब बाकी जो तीन है, बाकी जो तीन है उनसे निर्गत विद्युत फ्लक्स निकला होगा। अब एक चीज देखो, पूरे घन से कितना है, जो दिया गया ये वाला घन है, ठीक है, दिए गए इस घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना है, इस घन से तो निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना, Q upon eight epsilon naught, कितना बेटा, Q upon eight epsilon naught है इस दिए गए घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स। जब इस दिए गए घन से निर्गत विद्युत Q upon eight epsilon naught है, तो अब मैं क्या बोलूंगा, जो शेष तीन रह गए उन शेष तीनों में से प्रत्येक फ्लक्स से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, वन अपॉन तीसरा हिस्सा होगा। तो अब पूरे घन से कितना, Q upon eight epsilon naught, तो तीसरा हिस्सा कितना हो गया, one by three Q upon eight epsilon naught, तो कितना आ गया, Q upon twenty four epsilon naught. तो बेटा आपको पता होना चाहिए कि जब आवेश घन के कॉर्नर पर स्थित हैं, जब आवेश कहां पर है, घन के कॉर्नर पर स्थित हैं, तो जिस घन के कॉर्नर पर आवेश स्थित है उस घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होता है, Q upon eight epsilon naught. और जिन कोनों से वो, जिन फलकों से वो कोना जुड़ा हुआ है उनसे निर्गत विद्युत फ्लक्स जीरो, और शेष तीन फलकों में से प्रत्येक फलक से निर्गत विद्युत फ्लक्स कितना होगा, Q upon twenty four epsilon naught. ठीक है, तो मैंने आपको ये सारी चीजें अच्छे तरीके से डिस्कस कर दी हैं और ये वो क्वेश्चन है जिसमें सारे केस दिए हुए थे, तो ये सभी क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। तो बेटा आप सभी इन चीज़ों को अच्छे तरीके से नोट कीजिए, ये आपके नोट्स में नहीं है, बार बार मैं कह रहा हूँ, तो इसलिए आप इन्हें नोट करना जिस तरीके से मैंने कराया हुआ है। क्वेश्चन की स्टेटमेंट आप बुक से ले सकते हैं। यहाँ तक कि तो आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करेंगे, इससे आगे नेक्स्ट वीडियो में हम टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये सारा कुछ जितना भी है आप अच्छे तरीके से क्या करें, नोट करें। चलो वीडियो समाप्त करने से पहले मैं एक क्वेश्चन और बता देता हूँ, जैसे मैंने नोट्स में देखा, ठीक है, मेरे ध्यान है नोट्स में ये क्वेश्चन है कि जैसे मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक ये कोई वृत्ताकार प्लेट है और ये वृत्ताकार प्लेट विद्युत क्षेत्र में रखी हुई है इस तरीके से, है ना, इस तरीके से, मतलब ये जो विद्युत बल रेखा है ये इसके तल से होकर जा रही, तल में के अंदर से नहीं जा रही, तल को जैसे स्पर्श करते हुए जा रही। तो आपसे कहा गया है कि इससे निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात करो, और आपको कंफ्यूजन के लिए ये एंगल इस तरीके से दिया हुआ थर्टी सेवन, मतलब क्षैतिज लाइन के साथ, ठीक है, जो क्षैतिज है तल में और इस क्षैतिज लाइन के साथ ये एंगल कितना थर्टी सेवन, तो बताओ कितना विद्युत फ्लक्स होगा। तो बेटा ध्यान रखना, क्योंकि ये आपकी वेक्टर ई है, ये क्या आपकी वेक्टर ई, और थीटा क्या होता है वेक्टर ई और वेक्टर एस। वेक्टर एस क्या हो गया, ये हो गई वेक्टर एस की दिशा, मतलब पृष्ठ के लंबवत और बाहर की ओर, तो ये वेक्टर एस है इस तरीके से, ये वेक्टर ई और ये वेक्टर एस। तो ई और एस के मध्य यहाँ पे थीटा कितना है, यहाँ पे थीटा जीरो डिग्री है, तो थीटा जीरो डिग्री है या नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री है ना, तो थीटा नाइन्टी, जो, जो फाई ई क्या होता है आपका, ई एस कॉस नाइन्टी, ठीक है, तो कॉस नाइन्टी कितना हो गया जीरो, तो फाई ई की वैल्यू कितनी होगी आपकी जीरो। तो इस से निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या होगा, जीरो होगा। ऐसे ही एक क्वेश्चन शायद मैंने और कराया हुआ वर्गाकार प्लेट पर ही, वो भी सेम ऐसे ही है, आपके साथ बुक का क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरीके से क्षैतिज तल में है, मतलब आपको ये जिस तल में आपकी वर्गाकार प्लेट रखी हुई है उसी क्षैतिज तल में ये विद्युत क्षेत्र है। तो आपसे कहा गया कि इससे निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या गया, तो कोई नहीं हुआ जीरो, क्यों, क्योंकि इसका वेक्टर एस किधर हो गया, पृष्ठ के लंबवत और बाहर की ओर हो गया, ई ये हो गया, एस ये हो गया, तो इसलिए ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ तक की सभी चीजें आप नोट करें, तो इससे भी निर्गत विद्युत फ्लक्स क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे थीटा कितना नब्बे डिग्री है। तो ये दो क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस कर दिया आपके साथ, तो आप ये सब चीजें नोट करें और इसके बाद की जितनी भी चीजें होंगी, ठीक है, इसके बाद के जितने भी कॉन्सेप्ट है, जितनी भी चीजें हैं, एक्चुअल में अब तो हम गाउस के अनुप्रयोग पढ़ेंगे, ठीक है, न्यूमेरिकल चलो हम अभी करते रहेंगे इस पर तो कंटिन्यू। तो अगला जो मेन टॉपिक है गाउस के अनुप्रयोग, एक चीज बता रहा हूँ बेटा, अब जो मैं क्लास लूंगा, जो मैं वीडियो बनाऊंगा, उनमें से तीन चार टॉपिक, चार पांच टॉपिक कराऊंगा मैं, उनमें से एक क्वेश्चन हमेशा चार नंबर में आएगा। तो नेक्स्ट वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी आपके, चार नंबर का एक क्वेश्चन आता है हमेशा एग्जाम में बड़े क्वेश्चनों में से आता है, ठीक है ना। तो वो अच्छे तरीके से आप समझना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप नोट कीजिए और अपना भैया सभी बच्चे रजिस्ट्रेशन कराएं ऐप का, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है वो रजिस्ट्रेशन कराए और स्कूल की फीस की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भी जमा कराए अगर आपको कंटिन्यू वीडियो चाहिए तो, ठीक है। Okay, thank you.